हेलो गाईस आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल शूट मैस्टाइल पर आज की जो वीडियो है इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे जो माबाप हैं जब बुजर्ग होते हैं उस वक्त उनको एक सहारा चाहिए होता है अपने बच्चों का अपने परिवार क और उस वक्त अगर सपोस कि ये कि आप लोग घर से दूर रहते हैं कहीं जॉब करते हैं आप अपने माबाप से डेली बात करते हैं उनके हाल चाल लेते हैं लेकिन घर से दूर रहते हैं इसी बीच कहीं कुछ ऐसा हो कि आपके माबाप को कोई टार्गेट बना रहा हो इस प बुजुर्ग, senior citizen person को new video call में case cam में कोई फसाने की पूरी तयारी कर रहा हूँ जी हाँ, चार लोग, ये चार लोग क्या करते थे, facebook और instagram पे फरजी profile बनाया करते थे फरजी profile बनाते थे, उस फरजी profile में जो लड़की का photo लगाते थे हो बहुत ही मैं कहूँगा hot, clamorous, stunning, बिल्कुल ऐसा photo लगाते थे कि बस आदमी देखे और देखते हिल जाया उसका दिमाग कि वा, क्या लड़की है और कितनी खुबसरत लड़की है और बस इसी तरीके के आकरशन से कहीं न कहीं जो senior citizen होते थे, वो उस पे कहीं click कर देते थे क्योंकि ऐसा नहीं है कि senior citizen लोग खुद click करते थे ये क्या करते थे, चार लोग की, instagram पर और facebook पर senior citizen के profile को ही hit किया करते थे और उनी पर ये message send किया करते थे, hi hello का, और क्योंकि एक बहुत अच्छी और सुशील लड़की का photo लगा कर, मैं कहूंगा वो hi और hello के message भेजते थे, तो senior citizen कहीं न कहीं ये सोचके कि हो सकता कोई जान पचान वाला हो या कोई इनसे मिलना चाता हो, या उनसे कोई बातचीत करना चाता हो, उसका वो reply देते थे और वही reply देने के साथ साथी, ये लोग क्या करते थे, phone number को exchange करते थे केबल ये starting में केबल chatting ही किया करते थे, और चैटिंग चैटिंग में ही, ये chat में इतना फसा लेते थे senior citizen को, कि बात केवल number को exchange करने तक की आ जाती थी, जब senior citizen अपना WhatsApp number इनके साथ exchange करते थे, बस वहीं से ही इनके पापगड़ा भरना शुरू हो जाता था, अब ये करते क्या थे, कि WhatsApp number जैसे exchange होते थे, वैसे ये उस senior citizen को call करते थे, और call करने के साथ साथी, उसका एक video clip एक nude लड़की के साथ record कर लेते थे screen shot और बाद में उस लड़की को भेजते थे, उस बुजर्ग को भेजते थे और कहते थे कि आप हमें इतना इतना पैसा दीजिए, अब senior citizen जो अपनी इज़त, उसने पूरे साथ साल में जो अपनी इज़त बनाई है, उस इज़त को वो कैसे मटी में मिल जाने दे, और इसलिए हर कोई बुजर्ग आदमी चाहेगा, कि इस तरीके का अगर कोई case हो गया जो की अच्छा कासा देखने में हो, जो healthy और wealthy हो, so that कि उसके पास से अच्छा पैसा निकाला जा सकी, इन चार लोगों के पास मैं कहूंगा, पुलिस की तरफ से कम से कम 5 लाग complaints थी, जी हाँ, 5 लाग complaints बहुत होती हैं, क्योंकि ये बहुत time से इस तरीके का धंदा कर रहे थ और नो ने बहुत सारा पैसा कमाया, अंदा धुन पैसा कमाया, जिसकी 5 लाग complaints हो, आप समझ जाए कि उसने कितना पैसा कमाया होगा, अब इस तरीके की ये complaints का भंडार होने लगा, तो फिर पुलिस ने इनके बहां rate डाली, अब ये बंदे थे कौन, मैं आपको इनके नाम बताता हूं, इनकी जगे बताता हूं, ये जो पूरा वाक्या है, ये वाक्या है इंदौर का और इंदौर के विजयनगर का, इंदौर के विजयनगर से ये बंदे इस तरीके के case को operate करते थे, और अंदा धुन लोगों को senior citizen को सर्च करते थे, instagram, facebook पर, उनको target करते थे, और पैसा निकालने का पूरा काम करते थे, और बहुत सारे senior citizen इसमें फस भी चुके थे, और जब ये पकड़े गए, उस वक्त कुछ लोग फसे हुए भी थे, जो इनको पैसा देनी की तयारी कर रहे थे, इनका जो सर्गना था, उसके सर्गने का नाम था, सर्गना मतलब लीडर जो इनका सर्गना था, उसका नाम था संदीब, उस संदीब के साथ जो बंदे काम करते थे, उनका नाम था मोनू, सचिन और अमन, जी हाँ, संदीब के साथ, जो इनका सर्गना था, उसके साथ जो बंदे काम करते थे, उनका नाम था मोनू, सचिन और अमन, और ये बंदे ध स्पेशली सीनियर सिर्जन को हिट करते थे यहां पर बात ऐसी नहीं है कि यह केबल ही केबल सीनियर सिर्जन को हिट करते थे हो सकता है कि जो लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं उनके साथ भी इन चार लोगों ने कभी फ्रॉट किया हो क्योंकि इनका पहला टार्गेट सीनियर citizen होता था क्योंकि इनका मानना ऐसा रहता था कि जो senior citizen है उसके पास तो पैसा जरूर होगा क्योंकि वो family से related बंदा होगा या फिर retired बंदा होगा या उसने कहिना की job की होगी उसको pension मिलते होगी कुछ नगुट whatever ऐसा जरूर होगा वो इनको पैसे जरूर दे सकेगा और उससे important चीज कि 60 साल का बंदा अपने इज़त बचाने के लिए पैसे जरूर देगा तो इस तरीके की theory को ये mix up करके इस तरीके से काम करते थे और senior citizen इनको hit करते थे और उनसे पैसा निकलवाते थे बट इंदोर पुलिस नहीं इन सब को धरदवोचा और धरदवोचने के बाद आज की date में ये सलाकों के पीछे बहुत ठंडी-ठंडी हवा खा रहे हैं और अब इनका नामो निशानी इस दुनिया से मिटने वाला है क्योंकि उम्र कैद के साथ इनको पूरी सजा हुई है क्योंकि इन्होंने इस तरीके से बहुत सारे लोग के साथ fraud किया है जिसमें हो सकता है कि कुछ senior citizen ने suicide भी कर लिया हो हम literally हम इस तरह की तो जरूर है ऐसा कि बुजरूरों को फसाया गया बट who knows कि उनमें से कई सारे बुजरूरों ने फासी भी लगा लियो जिसका reason उनकी family को आस तक ना पता चला हो हमारे आस रोस में somehow कभी ऐसे cases हो जाते हैं कि जब कोई फासी लगा लेता है बट उसका reason कभी किसी को नहीं पता चलता है यह मैं कहूं कि पुलिस वालों को भी कभी उसका reason नहीं पता चलता कि उस बंदे ने society क्यों कर लिया और यही reason होते हैं इस तरीके के कि जब कहीं किसी को कोई underestimate करता है कोई किसी को इस तरीके को यही advice करना चाहूंगा कि कभी भी इस तरीके के case आपको के साथ होता है तो हमेशा एक सांती से मन में सोचिए कि जो आपके साथ हो रहा है वो गलत हो रहा है या सही हो रहा है हमेशा कभी भी immediate action मत लिए अपने दोस्तों को अपने परिवारवालों को उसमें involve जरूर करिया उनको इस घटना के बारे में बिल्कुल सच बता दिए मैंने अपने कुछ वीडियो ऐसे डाले है जिसमें मैंने motivation भी आपको दिखाया हुआ है कि जो बंदे fraud में फसे हैं उनने कई सारे बंदों ने अपनी family में बता दिया है कि उनके साथ fraud हुआ है इस तरीका का fraud हुआ है और आप believe करिए जिनों नहीं नहीं देखा मेरे कुछ वीडियो में वापस जाकर आप देखना वो बंदे आज मस् information नहीं है क्योंकि उनने अपनी family में बता दिया family person ने उनको support किया और आज वो बिंदास है मस्त है और वो हमेशा मेरे वीडियो को देखकर हमेशा thank you कहते हैं मुझे phone करके message करके कि sir मैं अपनी family में बोल पाया तो because of your videos क्योंकि आप अपने वीडियो में हमेशा ये confidence देते है कि अपनी family में बताईए इस तरीके का fraud आपके साथ हो रहा है तो हो सकता है कुछ ऐसे लोग जो किसी भी platform पर social media के platform पर आप लोगों को डराते हों कि अब आपके साथ fraud हो गया है तो आपको police आएगी ये होगा वो होगा के cherry में case चलेगा police आपके घर आएगी आप इस case को बं connection लेना चाहिए आपको अपने मावाग को बताना चाहिए और जिन लोगों को ये चार लोगों की गिरफतारी पर सुनकर बहुत खुशी हुई हो वो मुझे कमेंट करके जुरू बताना क्योंकि मुझे पता है जो लोग इस तरी case में फस जाते हैं वो ऐसे वीडियो को देख लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो मेरे वीडियो को लाइक करना और जो लोग मेरे वीडियो पर इस चैनल पर पहली बार आए हैं अगर वो ऐसे ही अपडेट आगे भी देखना चाहते हैं वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सस्क्राइब जूरू कर ले so that कि आपको ऐसी अपडेट मिलते रहे तो guys मिलते फिर अपने अगली वीडियो में तब तक लिटाटा बाई बाई नमस्कार